नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका Employments Point में। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने वैकेंसी निकाली है कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर, जिसमें सैलरी होगी पचास हज़ार रुपये महीने और ये वैकेंसी एक साल के लिए है। तो आज हम आपको इन वैकेंसी के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ मिलती है सही जानकारी बिल्कुल सरल भाषा में। चलिए शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए Employments Point चैनल को और पाइए गवर्नमेंट जॉब्स की लेटेस्ट अपडेट्स और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें।
दोस्तों, ये वैकेंसी निकाली है भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने और जो पद है वो है law clerk cum research assistant का, यानी लॉ क्लर्क कम आर ए की ये वैकेंसी है और ये वैकेंसी कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर है। इसके लिए फॉर्म भरने की लास्ट डेट है अट्ठाईस दो दो हज़ार उन्नीस और इसमें जो सैलरी मिलेगी वो मिलेगी आपको पचास हज़ार रुपये पर मंथ प्रारंभ में। तो आपकी सैलरी पचास हज़ार रुपये महीने होगी और लगभग एक साल के कॉन्ट्रैक्ट पर ये वैकेंसी है। आपको as a law clerk cum research assistant engage किया जाएगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में और आपकी जो जॉब शुरू होगी वो शुरू होगी एक सात दो हज़ार उन्नीस से और ये एंड होगी समर वेकेशन में 2020 में, जब कोर्ट बंद हो जाता है एक महीने के लिए, तब आपकी ये सर्विस एंड हो जाएगी। तो आपकी लगभग 11 महीने की ये सेवा है। लेकिन उससे भी अच्छी बात है कि अगर आप कुछ सीखना चाहते हैं सुप्रीम कोर्ट में कार्य कैसे होता है, साथ ही आप ये देखना चाहते हैं कैसे आर्गूमेंट्स होते हैं, कैसे जजमेंट लिखे जाते हैं, तो ये 11 महीने आपके लिए बेहतरीन साबित हो सकते हैं अपना कैरियर बनाने के लिए, क्योंकि इससे आपको काफ़ी कुछ समझने में मदद मिलेगी और आपकी जो स्किल्स हैं वो और अच्छी होंगी। तो साथ ही इसके लिए जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है उसके अनुसार आप लॉ ग्रेजुएट होने चाहिए, यानी आपके पास एलएलबी की डिग्री होनी चाहिए, चाहे वो बी ए एल एल बी हो 5 साल की या फिर ग्रेजुएशन के बाद एल एल बी हो, और आपका जो इंस्टीट्यूट है वो बार काउंसिल ऑफ इंडिया द्वारा रिकॉग्नाइज होना चाहिए। इसके अलावा कैंडिडेट को कंप्यूटर की नॉलेज होना अनिवार्य है, जिससे वो डिजायर्ड सूचना निकाल सके और सर्च इंजन्स का। इसके अलावा मनुपत्र और S C C online, Lexis Nexis, West Law, ये सब जो सूचना प्रदान करने वाली वेबसाइट हैं और सिस्टम है, इनको वो संभाल सके, ऐसी नॉलेज को होनी चाहिए। एज लिमिट की हम बात करें तो मैक्सिमम एज है 27 साल, कम से कम 18 साल और मैक्सिमम 27 साल होनी चाहिए लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन को, यानी 28 फरवरी 2019 को। बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर की। सिलेक्शन जो होगा वो रिटन टेस्ट और उसके बाद इंटरव्यू के थ्रू होना है। पहले रिटन एग्जाम होगा, उसमें मेरिट के बेस पर कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट करते हुए इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और एक वैकेंसी के अगेंस्ट 3 गुना कैंडिडेट को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। और जो फाइनल मेरिट बनेगी वो बनेगी रिटन टेस्ट और इंटरव्यू के मार्क्स के बेस पर। बात करें हम स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की, मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स की, टर्म्स एंड कंडीशंस की, तो वो सब जानकारी revise scheme of engaging law clerk cum research assistants on short term contractual assignment in Supreme Court of India के नाम से सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की website W W W dot S C I dot G O V dot in पर उपलब्ध है। आप इस वेबसाइट पर जाके चेक कर सकते हैं। और एक बात और हम आपको बता दें, ये वैकेंसी सिर्फ कॉन्ट्रेक्चुअल है, इसके बेस पर आप परमानेंट होने का दावा नहीं कर सकते। बात करें एग्जाम सेंटर्स की, तो एग्जाम सेंटर बनाए गए हैं दिल्ली, मुंबई, बेंगलुरु और कोलकाता। इनमें से कोई एक आप चुन सकते हैं। अब बात कर लेते हैं आवेदन करने की। एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन है, आप W W W dot S C I dot G O V dot in पर जाके वहां से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होने की डेट है 1 फरवरी 2019 और इसमें फीस जमा होगी आपकी दो सौ रुपये प्लस बैंक चार्जेस, जो कि आपको ऑनलाइन मोड से ही जमा करनी है और किसी मोड से आप जमा नहीं करेंगे। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात अगर हम करें तो एक दो दो हज़ार उन्नीस से लेकर अट्ठाईस दो दो हज़ार उन्नीस तक आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। एक फरवरी से लेकर अट्ठाईस फरवरी तक ऑनलाइन फॉर्म भरे जाने हैं, दो सौ रुपये लगेगी फीस प्रत्येक कैंडिडेट के लिए। तो साथियों, ये थी जानकारी सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में जो वैकेंसी आई है law clerk cum research assistant की, उनके बारे में। एक फरवरी से लेकर अट्ठाईस फरवरी तक आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अगर आप एल एल बी की डिग्री रखते हैं या फिर फाइनल ईयर में पढ़ रहे हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ मिलती है सही जानकारी बिल्कुल सरल भाषा में। धन्यवाद।